हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों 5 जुलाई आज से SSC MTS havaldar परीक्षा 2022 स्टार्ट हो चुकी है। फर्स्ट शिफ्ट का जो पहला एग्जाम था 5 जुलाई का, वो खत्म हो गया है। उम्मीद करते हैं जिनका भी फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम था सभी का एग्जाम अच्छा गया होगा। जो 100% रियल क्वेश्चन जो आज आपके पूछे गए थे जीके के, वो सभी क्वेश्चन अपने डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और साथ में SSC MTS havaldar परीक्षा 2022 का रोजाना सटीक सबसे पहले एनालिसिस देखना चाहते हैं तो इस चैनल के साथ जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए एमटीएस हवलदार की परीक्षा जो है इसके एनालिसिस देखने के लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर आपके स्क्रीन पे है। आज आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में, ये क्वेश्चन साइंस का था कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र आपसे पूछा गया। देखिए पेपर बहुत आसान बना है। अगर सीएचएसएल की तुलना करें, जो सीएचएसएल का हाल ही में एग्जाम हुआ था उससे तुलना करें तो आज वाला पेपर बहुत आसान है। जीके की अगर मैं बात करता हूं तो बेकिंग सोडा का जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो N A H C O three होता है। तो ध्यान रखिएगा, इसका आंसर अगर आपने N A H C O three करके अगर आप आए हैं तो ये आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपसे एक क्वेश्चन पूछा था आज, करंट अफेयर का ये क्वेश्चन था, थोड़ा सा पुराना करंट अफेयर का था कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2018 किस टीम ने जीता है। ये सभी क्वेश्चन अपने प्रैक्टिस सेट में बार-बार किए हुए हैं। जितने भी क्वेश्चन आज लगभग आए हैं सभी क्वेश्चन अपने एक दो साल में जितने भी प्रैक्टिस सेट हमने लगाए हैं एसएससी के, सब में हमने ये क्वेश्चन लगभग किए हुए हैं। बेल्जियम इसका राइट आंसर था। पुरुष हॉकी विश्व कप 2018 बेल्जियम देश ने जीता था। और अपने बात करें 2006 में जो हुआ था वो जर्मनी ने जीता था, 2010 वाला ऑस्ट्रेलिया ने, 2014 वाला फिर से ऑस्ट्रेलिया ने, और 2018 का आज पूछा है बेल्जियम ने। नेक्स्ट एक क्वेश्चन एक और हॉकी से ही पूछा गया और ये था करंट अफेयर का क्वेश्चन। 2023 हॉकी विश्व कप भारत के किस राज्य में आयोजित होगा, ये क्वेश्चन भी हमने किया हुआ है। तो ये इसका जो आंसर है वो होगा उड़ीसा। देखिए भुवनेश्वर को, भुवनेश्वर में जो है ना ये आपका होगा, और 2018 वाला भी भुवनेश्वर में ही आयोजित किया गया था। ये जो टूर्नामेंट होगा वो भुवनेश्वर और राउरकेला में 13 से 29 जनवरी के बीच खेला जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे इसका भी आंसर क्या होगा, उड़ीसा होगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा था आपसे जनगणना 2011 का, कि जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात आपसे पूछ लिया गया। देखिए जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात 943 है, तो यहाँ पे 943 आपका राइट आंसर था। और याद रखिए भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है, हरियाणा है, जहां पर लिंगानुपात केवल आठ सौ उनासी है, और जबकि सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य केरल है। और ये जो है ना ये आंकड़ा 2011 की जनगणना के अनुसार है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, इनमें से कौन सा एक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। चार ऑप्शन दिए गए थे, तालाब, झील, समुद्र, नदी। तो यहाँ पे आर्टिफिशियल आपसे आर्टिफिशियल पूछा है तो ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा तालाब, ठीक है, तो तालाब यहाँ पे आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन ऐसा ही आया था कि इनमें से कौन सा पानी में घुलनशील नहीं है, पानी में घुलनशील नहीं है ये पूछा था साइंस का क्वेश्चन। चार ऑप्शन दिए गए थे, चौक, दूध, नमक या चीनी। तो देखिए दूध, नमक, शुगर ये तीनों ही पानी में घुलनशील होते हैं। चौक जो होता है ये पानी में घुलनशील नहीं होता, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा चौक। एक क्वेश्चन आया था आपका संविधान से क्वेश्चन पूछा था कि भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं, ये आपसे पूछा गया। देखिए भारतीय संविधान में 11 मौलिक कर्तव्य हैं, वे शुरू में संविधान में मौजूद नहीं थे। उनमें से 10 को 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया था और 11वां कर्तव्य जो है ना इसे छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया था। ये भी आपसे पूछ सकता है, संशोधन जो अधिनियम हुआ था ये आपसे पूछ सकता है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे करवाया है। आगे एक क्वेश्चन आपसे पूछा था वाद्य यंत्र से, और ऐसे क्वेश्चन हमने सभी किए हैं। ये पंडित शिव कुमार शर्मा वाला जो क्वेश्चन आज आया है ये भी हमने किया हुआ है। पंडित शिव कुमार शर्मा किस वाद्य यंत्र से संबंध रखते थे, तो इसका आंसर हो जाएगा संतूर वाद्य यंत्र से ये संबंधित थे। ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको ढेर सारे करवाए हैं और बोला था ऐसे क्वेश्चन ही आपके एमटीएस में आएंगे। देखिए पंडित शिव कुमार शर्मा का जन्म तेरह जनवरी उन्नीस सौ अड़तीस को हुआ था। वो जम्मू कश्मीर भारत में हुआ था, याद रखिएगा। वह एक भारतीय संतूर कला प्रवीणीय व्यक्ति थे जिन्हें कश्मीर के सूफी संगीत में मुख्य रूप से साज और स्थापत्य कला विशिष्ट समूह से उत्तर भारत की हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत परंपरा में एक एकल भूमिका के लिए वाद्य को परिवर्तन करने का श्रेय दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको बता देता हूं जो वाद्ययंत्र और संगीतकार जो आगे पूछे जा सकते हैं। उस्ताद सुल्तान खान, इनका संबंध है सारंगी से। उस्ताद जाकिर हुसैन, इनका संबंध है तबला वाद्य यंत्र से। और हरि प्रसाद चौरसिया वेरी इंपॉर्टेंट, इनका संबंध है बांसुरी से। ये तीन नाम आप याद कर लीजिए, हो सकता है आने वाले शिफ्टों में यहां से क्वेश्चन बन जाए। एक क्वेश्चन आया था कि थार रेगिस्तान में बहने वाली भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है। थार रेगिस्तान में बहने वाली भारत की सबसे बड़ी नदी का नाम है लूनी नदी। यह थार रेगिस्तान की सबसे बड़ी नदी है। यह राजस्थान भारत में एक नदी है। यह राजस्थान में अरावली रेंज के नागा पहाड़ियों से निकलती है। एक क्वेश्चन आया था, अंत्योदय योजना किसके लिए चलाई गई? अंत्योदय अन्न योजना ये लाखों गरीब परिवारों को अत्यधिक सब्सिडी वाला भोजन प्रदान करने के लिए एक सरकार द्वारा प्रायोजित योजना है। यह सरकार द्वारा 25 दिसंबर 2000 को लॉन्च किया गया था और पहली बार राजस्थान में इसे लागू किया गया था। नेक्स्ट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया आज कि स्वर कोकिला किसे कहा जाता है जिनका हाल ही में निधन हो गया है। करंट अफेयर का ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है। हाल ही में लता मंगेशकर जी का निधन हुआ था, इन्हें ही स्वर कोकिला कहा जाता है। लता मंगेशकर जी का जन्म हुआ था 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस इंदौर में और इनका जो मृत्यु हुआ है ना वो 6 फरवरी 2022 को हुआ है मुंबई भारत में, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, जगन्नाथपुरी मंदिर किस राज्य में है? जगन्नाथपुरी मंदिर पूछा है तो ये हो जाएगा उड़ीसा राज्य में। उड़ीसा राज्य से आज तीन से चार क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। देखिए, उड़ीसा राज्य में आपका जगन्नाथपुरी मंदिर है और डल झील पूछा है तो डल झील हो जाएगा श्रीनगर कश्मीर में। श्रीनगर कश्मीर में डल झील स्थित है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा है, आसियान देशों की स्थापना कब हुई थी? आसियान एक संगठन है जो कि दक्षिण पूर्वी एशियाई एशियाई राष्ट्रों से मिलकर बना है, जिसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को की गई थी। इस संगठन का उद्देश्य एशिया प्रांत प्रशांत क्षेत्र के देशों के बीच समृद्धि, आर्थिक विकास, शांति और स्थिरता कायम करना है। एक क्वेश्चन आया है, बथुकम्मा त्योहार ये किस राज्य में मनाया जाता है? बथुकम्मा त्योहार ये आपका तेलंगाना राज्य में मनाया जाने वाला प्रसिद्ध त्योहार है। एक क्वेश्चन पूछा है, पूना पैक्ट कब और किनके मध्य हुआ था? पूना पैक्ट जो समझौता हुआ है ये भीमराव अंबेडकर एवं महात्मा गांधी के बीच हुआ था और ये हुआ था मध्य पुणे की यरवदा सेंट्रल जेल में। कब हुआ था? 24 सितंबर 1932 को। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया है वर्ल्ड हेल्थ से कि वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? ये 7 अप्रैल को मनाया जाता है। डे से आगे भी बहुत क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखिएगा। एक आया था पानीपत का तीसरा युद्ध से पूछा है, तो देखिए पानीपत के तीन युद्ध हुए हैं। प्रथम हुआ था 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी की सेना के बीच में, इसमें बाबर की जीत हुई थी। दूसरा हुआ था 1556 में अकबर और हेमू के बीच में, इसमें अकबर की जीत हुई थी। और तीसरा जो आज पूछा गया है वो हुआ था 1761 में, ये हुआ था मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में और इसमें अहमद शाह अब्दाली की जीत हुई थी। ठीक है, एक क्वेश्चन आया था काजीरंगा नेशनल पार्क, ये आपका असम में स्थित है, ये क्वेश्चन भी किया हुआ है हमने। एक पूछा है सोमनाथ मंदिर से प्रश्न पूछा गया, तो सोमनाथ मंदिर गुजरात में है, इसका निर्माण स्वयं चंद्रदेव ने किया था, जिसका उल्लेख ऋग्वेद में स्पष्ट किया गया है। एक क्वेश्चन था सूर्य का कोणार्क मंदिर जिसे ब्लैक पैगोडा कहते हैं ये कहाँ पर है? तो ये है आपका ओडिशा में स्थित है। ठीक है, और एक ओडिसी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो यह हो जाएगा ओडिशा से। ये क्वेश्चन मेरे को थोड़ा डाउट है, अगर ये क्वेश्चन आया है तो बताइएगा, कंफर्म कीजिएगा। देखिए ये सभी क्वेश्चन हमने कर चुके हैं, जिनका भी फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम हुआ है। अगर आपको कुछ और क्वेश्चन याद है तो कमेंट जरूर करना, और जिनका सेकंड और थर्ड शिफ्ट में एग्जाम है उनको बेस्ट ऑफ लक। और अगर आपका एग्जाम आज है तो आप ज़रूर अपने क्वेश्चन कमेंट कीजिए अगर आपको क्वेश्चन याद है तो। एनालिसिस देखने के लिए धन्यवाद।